दंपत की गाथा नंबर पांच में जो कथा है उसके नुसार जो सावित्री या सावित्ती नाम की जगे है वहाँ एक जयत्मुनाराम बुद्ध बिहार है ये कथा वहाँ की है वहाँ पर एक ग्रस्त परिवार रहता था ग्रस्त परिवार में जो महिला थी उसको बच्चे नहीं होते थे तो उसके स्वामी ने जो ग्रहपती था उसने दूसरी शादी कर ली ताकि बच्चे हो और जो दूसरी और थी जो दूसरी उसकी पत्नी थी जब उसे बच्चा होने वाला था तो पहली वाली जो और थी वो उ उस वज़े से उन दोनों महिलाओं में एक बहुत लंबी ना मिटने वाली लड़ाई आरम हो गई और दोनों के मन के अंदर लड़ाई के बीजुत्पन हो गई पहली वाली वरत के जिसके बच्चा नहीं होता था और जिसके बच्चा होने वाला था गरपात हुआ उसके भी क्योंकि वरत को अपने बच्चे से बहुत ज़्यादा प्यार होता है दोनों को ये बच्चे से बहुत ज़्यादा प्यार है एक को बच्चा ना होने का बहुत ज़्यदा दुख है और एक को बच्चा उसका हुआ और उसको खोने का दुख है यानि दौनों का जो मौ है वो बच्चे से है और बच्चे का होना महिला के लिए एक खास बात है जो उसमें मम्ता बढ़ाती है और मम्ता के लिए वो जानी चाहती है ये लंबे जगड़े के जो बीज उनमें पड़े ये उनके बाद के जन्मों में भी आने लगे अब यहां बाद के जन्मों की कथा आरम हो गई है मैंने पहले भी कहा था मैं फिर इस पश्ट कर दूँ कि जो लोग आने वाले जो नेक्स्ट बर्थ हैं उसमें समझ सकते हैं जान सकते हैं जाने अगर नहीं जान सकते हैं तो उसको छोड़ दें सिर्फ कहानी और कथा मान के रखें मैंने जनम की और नेक्स्ट बर्थ की जो कहानी है या वीडियो है वो मैंने लोड की हुई है आप उसको देख सकते हैं वो साइंटिफिक है तो नेक्स्ट बर्थ में वो एक मुर्गी बनी और एक उसमें बिल्ली बनी यानि बिल्ली और मुर्गी का बैर दिखाया है और बिल्ली हमेसा मुर्गी के पीछे रही उसके बाद फिर नेक्स बर्त के अंदर वो हिरन और तेंदुआ बनी यानि एक हिरनी बनी और एक तेंदुआ बनी और उनमें बैर आपस में रहा बैर चलता है दोनों जीवों का एक दूसरे खाते हैं मारते हैं उसके बाद के जनम में वो जब उन्होंने मनुस्य का जनम लिया तो उसमें एक कुलकन्या बनी और एक कुलक्षनी बनी अब कुलकन्या और कुलक्षनी क्या है कुल कन्या उसको बोलते हैं जिसके जो फाइलें या जिसके जो सभाव होते हैं जिसका मन बड़ा कोमल, निर्मल और अच्छा होता है और जो सारी बातें पॉजिटिव और अच्छी करती है और जो कुलक्षनी बोलते हैं कुलक्षनी उसको बोलते हैं जिसके अंदर निगेटिव फाइल्स जादा होती है और वो हमेशा जो वैवार करती है यानि कुलक्षनी जो वैवार करती है वो हमेशा खराब करती है लड़ती रहेगी फसाद करती रहेगी उसमें के मन में हमेशा अफसाद रहेगा हमेशा उसके मन में घिर्णा रहेगी परोद रहेगा तो कुल कन्या और कुलक्षनी इन दोरों में ये अंतर होता है अब कुल कन्या की शादी हुई तो उसके बच्चा हुआ पहला बच्चा हुआ तो वो बच्चा कहानी है कहानी के हिसाब से आपको लें इसको पहला बच्चा हुआ तो यक्षनी ने उसको देखा और देखने के बाद में जो बच्चे को feeling आई और महसूस आई और डर गया और डर के मारे वो मर गया ऐसे करते करते उसके तीन बच्चे मर गये जब चोथा बच्चा उसका हुआ और होने वाला हुआ तो वो जब अपने बच्चे को डूद प्ला रही थी उसको मिलके फीड कर रही थी तो जो यक्षणी है उसका नाम काली यक्षणी बताया है यानि काली यक्षणी काली नाम उसका रखा हुआ है तो काली यक्षणी ने उसको देखा देखते ही बच्चे के अंदर ऐसी फिलिंग आई उस काली यक्षनी को देखके कि वो बीमार पढ़ गया तो बीमार पढ़ने से जो उसकी माता थी वो घबराई और उसे पता था कि भगवान बुद पास के जैत्वन अराम बिहार के अंदर आराम करते हैं और वो सीधी वहां दोड़ी और दोड़ के उसने अपना बच्चा भगवान के सामने रख दिया और भगवान से कहा कि आप इसकी रक्षा करें भगवान ने जो बहार काली यक्षनी उसके पीछे पीछे भागी जैसे आप का घर और आप अगर सारे बहुत इमानदार हैं, सारे काम सील के हिसाफ से करते हैं, सारे सीलों का पालन करते हैं, कभी ना चोरी करते हैं, ना वेफचार करते हैं, ना जूट बोलते हैं, ना सराप पीते हैं, ना हत्या करते हैं, ना क्या बोलते हैं, कोई मिथखचा और आपके परिवार में ऐसे ही सब हैं, तो वो परिवार के अंदर एक positive energy घर के अंदर होती है, घर के अंदर चाहे बेशाख खाने पीने के सामन कम हो या जगय कम हो, मगर उस परिवार और उस घर में से खुस्बू आती है, और यह सच में आती है, इसका कहीं कोई ऐसा नहीं ह सारे लोग सच्चे होते हैं उसके परिवार में अगर आर्थिक तंगी भी होगी तो भी खुश्बू आती है उनके चेरों से भी खुश्बू आती है और पॉजिटिव बाता बना रहता है और वहां कोई ऐसा व्यक्ति जो चोरी करता हो वेबचार करता हो शराप पीता हो जू हुआ है शराप है सब चीज है तो आपके घर में कोई भी आयागा जाएगा अपना अधिकार समझ के क्योंकि मौरली वो घर बहुत कमजूर होता है और वो घर काला माना जाता है तो काली यक्षनी की बुद्ध बिहार में घुशने की हिम्मत ही नहीं हुई तो बुद्ध न जो अणू और परमाणू है उनकी वाइबरेसन भी वो रीड कर ले लेते हैं बुद्ध बनने की यही खास बात है कि बुद्ध अपने सरीर की एक एक तरंग को जो तरंगे अणूं से पैदा होती है और बनती है उनको देखते हैं समझते रीड करते हैं और जानते हैं कि ची शाधना करते हैं या सच्चे होते हैं वो भी सामने वाले का मन मस्तिक्स को यांनी कि उसके मन को पढ़ सकते हैं. तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा जो ये वेर है ये वेर का मतलब दुस्मनी है वेर में दो मात्रा नहीं है ये दियानक ना पाली के अंदर कहीं भी दो मात्रा नहीं है ना औरत वाली दो मात्रा है ना वेर वाली तो वेर बोला है जो वेर है तुम दोनों के अंदर ये आज रहने के बाद में उन्होंने एक गाता कही। समन्तीद, समन्तीद, कुदाचनंग, समन्तीद माने, सम्मत माने, शान्त होना, कुदाचनंग माने, कभी, या किसी भी समय, किसी भी समय, यानि कभी भी वेर से वेर, दुस्मन से दुस्मनी सान्त नहीं होती। अगर आप अवेरन करोगे यानि कि एवेर करोगे आप अगर जगडा नहीं करोगे दुस्मन नहीं करोगे चै संबनती और तब जाके संबनती सांती हогी ऐस धमो सनंतनों का इन तीन सब्दों का जो इस्तमाल है वो जो आपने देखा होगा कि ओषो की जो किताब है ओषो की मशूर किताब क्योंकि ओषो अपने लाष्ट के दो साल में बुद्ध की तरफ पूरी तरह से आगे पहले तो नहीं आए मगर लाष्ट में उन्होंने अपना समरपन पूरा बुद्ध की फिलोस्पी के लिए किया और ऐस धंबो सननतनों करके उन्होंने कैई सारी किताब निकाली तो ऐस धंबो सननतनों उन्होंने यहीं से सब लिया है यानि कि यह जो धंपत की पांचवी गाता है इसकी जो लाष्ट में ऐस धंबो सननतो ऐस का माने यह है यानि ये है धम माने प्रकरती है और सनंतनों का मतलब है यानि इटरनल का मतलब है पैरी मिवल है ये हमें साथ चलता आ रहा है जब से मनुस्य बना है जब से नीचर बनी है तब से ये चला आ रहा है कि आप अगर किसी से वैर करेंगे तो वेर से वेर सांत नहीं होगा दुस्मनी से दुस्मनी कभी सांत नहीं होती ये का था उन्होंने कही एक कहानी उन्होंने बताई एक तिबबत के अंदर भी कहानी चलती है तिबबत वाली जो कहानी है वो और भी ज्यादा इंट्रेस्टिंग है एक गाडी में गाडीवां जा रहा है गाडी लेके आराम से दीरे-दीरे करके बैल चलाके अपने दू लगाके उसे सामने एक ओरत मिलती है बहुत सुन्दर सी उस ओरत वो कहती है कि मुझे दूर जाना है आप मुझे उसमें बठा लीजिए तो वो उस औरत को अपनी गाड़ी में बैठा लेता है जब उस और औरत को बैठा के वो चलता है थोड़ी दूर तो आगे जाके उसे एक औरत और दिखाय दीती है जो बड़ी भ्यानकसी है बड़ी खतननाकसी है वो जो गाड़ीवान है वो डड़ जाता है और अपनी तलवार निकाल के उसको मार देता है जब उसके दो टुकले कर देता है तो वहाँ फिर वो एक की जेगे दो औरत हो जाती है और जब वो दो के भी दो टुकले कर देता है तो वो चार हो जाती है और वो बड़ा परिसान होता है कि जितनी औरत को वो कारता जारा है उतनी औरतें वो और ज़्यादा होती जा रही है तब उसे एक भखषेवानी होती है एक आकास से आवाज आती है कहानी चलिए ध्यान रखना ये सचाई नहीं है, ये कहानी है क्यों है मैं इसको आपकी बताऊंगा आपको इसको दिमाग में कहानी के रूप में रखें तो उसे एक आकासवाणी होती है कि ये जो औरत तुने अभी पहले वाली सुन्दर औरत जो तुमने बठाई है ये इसी के रूप है अगर तु गाली वाली औरत को मार देगा तो ये सारी औरत मर जाएंगी तो वो गाली वाली औरत को काट देता है और उसके बाद वो सारी औरत गायब हो जाती है ये कहानी सिर्फ बदाने के लिए है क्योंकि ये कहानी और कथा है इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि आपने एक सुन्दर औरत देखके उसको गाड़ी में बठाया सुन्दर वस्तू है या कोई खुश्बू है या कोई द्रस से आपने अच्छा देखा या कोई गाना आपने अच्छा सुना कोई भी चीज हो सकती है रस ऐसा जो आपने अपने मन के अंदर रख लिया वो फाइल आपके मन के अंदर बन गई अब जैसे ही वो फाइल बनी तो तो फाइल और फाइल बना रही है, यानि अब आपको और चाहिए, जैसे मालो सपोज आपने एक सुन्दर कार का चित्रन अपने अंदर रखा, तो एक सुन्दर कार आपके पास आ गई, वो तो आ गई, अब आपको और चाहिए, लाल लंकी कार थी तो आपको हरे रंकी तो उसको आपका सालेल सरव अचा चाहिए यानि कि आपकी वो एक्षाएं बढ़ती जा रही है इसलिए आपको जो पहली एक्षा है पहली फाइल है पहली मूल जो चीज है वो पहले खतम करनी है अगर आप कार ही खतम कर देंगे अपने मन से उसको हमेसाग लिए निकाल देंगे उसका जिक्र नहीं करेंगे तो उसके बाद की चीजे भी अपने आप खतम हो जाएंगी यानि कि एक चीजा आपने डाली अपने सरी के अंदर एक वेर डाला और उससे वेर बढ़ने लगा उससे राग बढ़ने लगा, उससे दोस बढ़ने लगे इसलिए आपको मूल करन खतम करेंगे तो वो खतम हो जाएगा तो आपको वेर खतम करना है अगर आप वेर खतम नहीं करेंगे तो वो जीवन भर चलेगा क्योंकि वेर की जो फाइल है वो आपके पास रहती है ये ठीक ऐसे है कि जैसे आपने अपने हाथ में जलता हुआ आग का टोकड़ा ले लिया अंगारा ले लिया तो अंगारा जब तक आपके हाथ में रहेगा तब तक वो आपको जलाता रहेगा यानि अंगारा जो वैर है और वो आप उसे लगातार हवा देते रहेंगे तो उसे वो शांती नहीं पड़ेगी इसलिए अंगारा आपको हटाना पड़ेगा ये दूसरी कता में बात आती है अभी मैं आपको दूसरी कता बताऊंगा जिसको हम कता नंबर 6 बोलेंगे धंपत की धन्यवाद